हर इंसान चाहता है, चाहे वो मेल है चाहे फीमेल है, जो उसकी फिजिक हो वो बिल्कुल परफेक्ट हो, वो जो भी पहने वो उसकी पर्सनालिटी को मैच करे, सूट करे और उसकी जो लुक जो निकल के आती है वो एक डिफरेंट आए। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। अपनी पर्सनैलिटी को लेके हर इंसान बहुत ज़्यादा परेशान भी होता है, बहुत ज़्यादा कंसर्न भी होता है कि यार मुझे तो अच्छा दिखना है, चाहे वो फिर मेल है चाहे फीमेल है, बच्चे बड़े बुजुर्ग। अब तो फैशन के दौर में ऐसा हो गया है कि यार 70-80 एज के पहले लोग होते थे उनको कुछ टेंशन नहीं होती थी, जो घर बच्चों ने दे दिया वो पहनना। अब लोग जो है अपनी पर्सनैलिटी को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न है। तो आज उसी के रिलेटेड है कि हर चीज़ में बदलाव आया, लेकिन कहीं ना कहीं आज भी हमारी सोसाइटी में बॉडी शेमिंग को लेके बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया जाता है। बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जिनके एक उम्र के बाद भी Breast में ग्रोथ नहीं हो पाती है, बटक्स में ग्रोथ नहीं होती है और इसकी वजह से उन्हें बॉडी शेमिंग को फेस करना पड़ता है। जैसे कि बहुत सारी बच्चियां ऐसी हैं जो कॉलेज में जाना स्टार्ट करती हैं, उन्हें बोलते हैं यार तू तो ना सेवन्थ एट्थ की बच्ची लग रही है। बहुत सारे लोग ये इशू को फेस करते हैं क्योंकि फ्लैट बॉडी है। इवन एक बार रिसेंटली अनन्या पांडे ने अपने इंटरव्यू में बताया था कि मुझे जनरली इस चीज़ के लिए टीज किया जाता है कि you have a flat body, ठीक है। तो इन चीज़ों की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ का समाधान होता है। हम 70-80% तक भी सॉल्यूशन ले आएँ तो उससे बेस्ट चीज़ कोई भी नहीं हो सकती है। देखिए, सबसे पहले जो एक फीमेल की बॉडी ग्रोथ है वो टाइम के साथ होती है, जैसे कि पीरियड स्टार्ट होते हैं, ठीक है, प्यूबर्टी की एज आ रही है, ठीक है, गेस्टेशनल पीरियड है, मतलब सबके अकॉर्डिंगली बॉडी में एक चेंजेस आते हैं। लेकिन जिन लोगों में एक टाइम के साथ भी बदलाव नहीं आ पाता है, जहाँ पे Breast की ग्रोथ उतनी नहीं हो पाती है, वहाँ पे हम क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो आज की रेमेडी उसी के रिलेटेड है और मैं आपको बताने वाली हूँ छोटे-छोटे टिप्स जिसे फॉलो करके आप बहुत अच्छा रिजल्ट ला सकते हो। लेकिन सबसे पहले मैं ये चीज़ कहना चाहूँगी कि एक दिन में कुछ नहीं हो सकता, एक महीने में भी नहीं हो सकता, छः महीने लगभग टाइम लगता है सेटल होने में। आप ये देखिए, फॉर एन एग्जाम्पल आपकी एज 25 है, 25 साल तक भी आपकी Breast में बिल्कुल ग्रोथ नहीं हुई। आप लोग जो हैं 28 नंबर पहन रहे हो, 26 है, बिल्कुल ग्रोथ नहीं है, फ्लैट Breast है। तो आप किसी से 1 से 2 महीने में सिर्फ मेडिसिन से कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो ग्रोथ शो करेगा। मेरे पास कुछ पेशेंट है जो मेरे लिए भी बहुत चैलेंजिंग था और मैंने उनसे पूछा भी कि आप ऐसा क्यों चाहते हैं। उनकी एज है, अ, 54 और एक की एज है 48। अगर मैम आप देख रहे हैं तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो मैं भी बहुत क्यूरियोसिटी से जानना चाहती थी क्योंकि यंग एज के लोग मेरे से कांटेक्ट करते हैं, बट इस एज में आके तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने ना बहुत सालों से कोशिश की, मेरी Breast की ग्रोथ नहीं हुई, लेकिन मैं अपनी पर्सनैलिटी को वैसे बिल्डअप करना चाहती हूँ, तो मैं एक लास्ट ट्राई आपकी मेडिसिन को भी देना चाहती हूँ और रेमेडीज़ को मैं देना चाहती हूँ। तो उन्होंने हमारी रेमेडी स्टार्ट करी। इसमें कंडीशन ये होनी चाहिए कि आपके पीरियड स्टॉप नहीं हुए होने चाहिए, आपको पीरियड्स रेगुलर आने चाहिए। बहुत सारी फीमेल ऐसी हैं जिनमें मेनोपॉज 60 की एज में आता है, तो वो उनमें से एक थे जिनके 54 एज में भी पीरियड्स बिल्कुल सही आ रहे थे। तो उन्होंने मुझे बताया कि मैम मैंने 6 महीने जो आपने चावल के पानी वाली रेमेडी बताई थी, मैंने अपने नाक में डाली और मुझे एक इंच में चेंज आया, which is very you know unexpected for me कि हाँ यार ऐसा इस उम्र में भी चेंज आ सकता है। और उन्होंने जब हमारी मेडिसिन स्टार्ट करी, बाय गॉड ग्रेस थ्री इंच उनकी Breast में चेंजेस आए हैं, और जो मेरे लिए भी एक बहुत डिफरेंट केस था, चैलेंजिंग था। मैंने उनको कहा था, बिल्कुल मैं उस चीज़ में भी श्योर नहीं थी कि इस एज में चेंज आ सकते हैं, बट आया। तो आज की रेमेडी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मैं हमेशा बताती हूँ राइस वाटर, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या होता है कि जब आपके पीरियड्स आते हैं तो आपके हार्मोन चेंज होते हैं। वहां पे आपको क्या करना है कि राशन वाले चावल जो हैं दो चम्मच लेने हैं, उसमें जो है चार से पाँच चम्मच छः चम्मच आप पानी डाल के रख दीजिए, जिसमें आपको लगे कि आपके पास पाँच एम एल पानी बच रहा है, ठीक है। उसे ओवरनाइट जो है पूरी रात भिगो के रखिए, अगले दिन उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, उसे चावल को जो है पानी में भिगोया रहने दीजिए, ठीक है। फिर ड्रॉपर से डेली सुबह इस तरह से नोज स्ट्रेल में दो दो बूंद आपको डालनी है, दो इधर दो इधर। उसके बाद अच्छे से मसाज करनी है। डायरेक्ट आपके ब्रेन को स्टिमुलेट करेगा, डायरेक्ट आपके पिट्यूटरी ग्लैंड पे वर्क करेगा। पिट्यूटरी ग्लैंड जब एक्टिव होगा वो हार्मोन्स को पुश करेगा कि Breast की ग्रोथ में हेल्प करे। ऑटोमेटिकली ऑक्सीटोसिन जो है वो रिलीज होगा और आपके Breast में जो मेमोरी ग्लैंड मसल्स बिल्डअप नहीं हो रही है वो उसे पुश करना स्टार्ट करेगा। सेकेंड चीज, फर्स्ट डे ऑफ मेंस्ट्रुएशन से आपको लास्ट डे तक ऑफ मेंस्ट्रुएशन इसे करना है। मानो आपको तीन दिन पीरियड्स आते हैं तो आपको तीन दिन करना है, आपको पांच दिन आते हैं, आपको सात दिन आते हैं, जितने दिन भी आपको पीरियड्स आते हैं आपको कंटिन्यू इस रेमेडी को परफॉर्म करना है, सुबह और शाम दो टाइम दिन में। अब बात करते हैं कि कौन सा ऐसा ऑयल है जिसकी मसाज करनी चाहिए जिससे लटकती जो Breast है वो भी दोबारा से अपनी पोजीशन रीगेन कर ले और जिनकी Breast की ग्रोथ नहीं होती है उसमें इंप्रूवमेंट आना स्टार्ट हो जाए। तो आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल रेमेडी है। आपको लेना है लगभग 20 एम एल बादाम का तेल। तेल जो है आप बादाम रोगन ले सकते हैं, ठीक है, या कोल्हू से अगर आपको मिल जाए तो और अच्छा है, जो फ्रेश निकला हुआ होता है, ठीक है, जैसे हम सरसों का तेल निकलवाते हैं, नारियल का निकलवाते हैं, वैसे अगर आपको फ्रेश मिल जाए। इसमें आपको ऐड करना है 20 M L castor oil. Castor oil जो है वो बहुत थिक होता है और जो बादाम रोगन है वो इतना थिक नहीं होता, तो दोनों जब मिक्स होंगे ना वो मिक्स नहीं हो पाएंगे। तो आपको क्या करना है, कैस्टर ऑयल को हल्का सा गुनगुना करना है, लेकिन याद रखना है कि तेल को डायरेक्ट हीट नहीं किया जाता। आप एक खाली कटोरी ले लेना या कड़छी ले लेना, उसे गैस पे गर्म करना, गैस बंद करना, उसमें तेल डालना, वो जब गुनगुना सा हो जाए उसमें आपको बादाम रोगन मिक्स करना है। दोनों को मिक्स करके आप किसी भी कांच की बॉटल में स्टोर करके रख लीजिए। दैट्स इट. ये आपकी फर्स्ट रेमेडी बन चुकी है, रेडी हो चुकी है। राइस वाटर आपने कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, डेली सुबह शाम 10-10 मिनट अपनी Breast पे मसाज करनी है। जनरली क्या होता है, हम ऐसे ऐसे करके मसाज करते हैं, वो चीज़ नहीं करनी, हमें बाहर की तरफ को मूवमेंट करनी है। फॉर एन एग्जाम्पल, जैसे आपकी फ्लैट Breast है या हल्की सी ग्रोथ है, मानो इतनी ग्रोथ है, अब आपको बिल्कुल ग्रोथ चाहिए केस के अकॉर्डिंग कि यार 32 साइज हो, 34 हो, हम वहां पे क्या करें, जो आपके Breast का सराउंडिंग एरिया है, हमें मसाज पहले एक मिनट ऐसे तेल लगाना है, फिर बाहर की तरफ को मूवमेंट करना स्टार्ट करना है। इस तरह से हल्का सा पेनफुल रहेगा, बट जितना था कि हमें मसल्स की ग्रोथ करनी है वो उस पर वर्क करना स्टार्ट करे। बाहर की तरफ को जो ऑयल है वो आपको नॉर्मल लेना है, गुनगुना भी नहीं करना है। नॉर्मल तेल जब मिक्स करके आपका बन गया तो वो उतना काफ़ी है। बाहर की तरफ को आपको मसाज करनी है लगभग 10 मिनट डेली, सुबह शाम, एक अच्छे रिजल्ट के लिए। जब ये आपने ये कर लिया, उसके बाद क्या करना है, अब जो वात होता है ना, एयर, वात दोष, वो आपकी बॉडी में अगर बहुत अधिक मात्रा में हो तो इंसान बहुत पतला होता है, वो कितना भी खा लेना उसके शरीर में नहीं लगता है, ठीक है। एक टाइम के बाद वो इंसान ना बिल्कुल ऐसे फ्रस्ट्रेट हो जाता है, नहीं यार मैंने कुछ नहीं खाना, मेरे शरीर पे कुछ नहीं लग रहा, और वो फ्रस्ट्रेशन निकलने लगती है। तो यहाँ पे अपनी बॉडी में से वात दोष को एलिमिनेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप कैसे एलिमिनेट करेंगे? जैसे बैट बॉल हम खेलते हैं ना, अब बैट हमारी बॉडी है, बॉल हमें चाहिए ताकि हम सिक्सर मारे और वात को बाहर निकाल दे। कैसे? बहुत सिंपल है, मेथी दाना। मेथी दाना वेट लूज करता है, लेकिन मेथी दाना जिनकी बॉडी में फैट नहीं है, कुछ रिड्यूस होने की क्षमता नहीं है, वहां पे वो एयर को एलिमिनेट करके इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है वात पित्त कफ दोष में, क्योंकि वात हमें कम करना है, कफ को वहां बढ़ाना है। वात कम होगा और कफ बढ़ेगा तभी तो Breast की ग्रोथ होना स्टार्ट होगी, मसल्स में ग्रोथ आएगी। आपको क्या करना है, जितनी आपकी उम्र है, मानो आप पंद्रह साल के हैं, आपको पंद्रह साल में चेंजेस नहीं आ रहे, बीस साल के हैं, पच्चीस साल के हैं, जितनी आपकी उम्र है आपने मेथी दाना उतने गिन के डेली सुबह खाली पेट पानी से निगलने हैं, उसको चबाने की भी ज़रूरत नहीं है। आयुर्वेदा में इसे रसायन चिकित्सा बताया गया है। रसायन चिकित्सा इस तरह से कि आपकी बॉडी से एयर को एलिमिनेट कर देगा और ना केवल ये आपकी Breast में ग्रोथ करेगा, आपकी बॉडी में कहीं भी लैक ऑफ न्यूट्रिशन होगा, मिनरल होगा, डेफिशिएंसी होंगी, ये उन चीज़ों को भी कवर करेगा। तो आप सोचिए कि हमारी प्रकृति ने हमें इतने सारे गुणों से नवाजा है, बट हम इंसान आर्टिफिशियली मूव करना स्टार्ट कर दिया हमने। मूसली ले ली, सीरियल्स ले लिए, मतलब अलग-अलग तरह के फूड पे हमने खुद को स्विच करना शुरू कर दिया। अच्छा खाओ, तंदुरुस्त खाओ, घर का खाओ, बाहर का पसंद है बाहर का भी खाओ, लेकिन एक साइकिल मेंटेन कर लो कि यार सात दिन है, पाँच दिन अगर घर का खाऊंगी, दो दिन बाहर का भी खा लिया तो वो चीज़ें मेंटेन हो जाएंगी। इन चीज़ों को मैंने इस वीडियो में क्यों बताया, क्योंकि जब आप Breast की ग्रोथ पे काम करना स्टार्ट करेंगे तो आपकी डाइट हेल्दी होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डाइट में आपको क्या करना है, जो भी खाना एयर को बढ़ाता है वो आपको नहीं लेना है, यानी कि एकदम से ठंडा पानी नहीं पीना है, एकदम से बहुत ज़्यादा फ्राइड चीज़ तेज़ तेज़ नहीं खानी है, जो भी आप खाना खाएंगे उसे चबाकर खाना है और खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है, पंद्रह से बीस मिनट के बाद पी लीजिए, वो सबसे बेस्ट है।
तो ये छोटी सी रेमेडी थी जिसे आपको परफॉर्म करना है। आपको कितने दिन लगातार परफॉर्म करना है, आप बहुत अच्छे रिजल्ट के लिए जितनी भी Upasana Ki Duniya चैनल पे Breast के रिलेटेड वीडियोस है आप जाके देखिए, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे। कई मैंने मास्क बताए हैं, ऑयल बताए हैं, आप दो मिक्स करके एक साथ स्टार्ट करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। लेकिन किसी भी रेमेडी को जब आप परफॉर्म करेंगे आपको लगभग तीन से छः महीने कंटिन्यू करना है एक अच्छे रिजल्ट के लिए। रेमेडी के साथ अगर आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो सोने पे सुहागे का काम करेगा डेफिनेटली। मैं ये नहीं कह रही कि मेरे हंड्रेड परसेंट पेशेंट को Breast में रिजल्ट है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जो पच्चीस साल में नहीं हुआ ज़रूरी नहीं है कि वो हो, लेकिन अगर वहाँ पे मेरे दस पेशेंट है तो सात में बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है, तीन में कम ज़्यादा रही है, किसी में नहीं भी हुई है, लेकिन सेवेंटी परसेंट वहाँ पे इम्प्रूवमेंट है। तो आप अपने आप को सेवेंटी परसेंट में कंसीडर कर सकते हैं और बिना ट्रायल लिए यार हम कभी सोच ही नहीं सकते। मिनिमम रिजल्ट दिखने में छः महीने का वक्त लगता ही लगता है। इसके साथ में आप बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने के लिए हमारी वेदा अमृत स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आपकी बॉडी को सर से पैर तक सर्विस करने वाली है। तो I hope कि ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आप हमारे चैनल पे बिल्कुल नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है। जिन लोगों को कैस्टर ऑयल और बादाम रोगन समझ नहीं आया है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड करी हूँ, वहां जाके ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहें। Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।